Welcome back to my channel. एक बार फिर आप सभी लोगों का study 5.6 में स्वागत है। आज हम लोग सीखेंगे कि ये PERFECT SQUARE ROOT किस संख्या का है। आज मैं सिखाऊंगा, ये ट्रिक बताऊंगा कि ये परफेक्ट स्क्वायर जो है किस संख्या का है, यानी ये SQUARE ROOT जो है किस संख्या का है, ये PERFECT SQUARE ROOT है। अगले वाले वीडियो में मैं नॉन PERFECT SQUARE ROOT किस संख्या का है वो भी ट्रिक के माध्यम से बताऊँगा। आज भी ट्रिक के माध्यम से बताऊँगा। पाँच सेकंड या छः सेकंड में आप ऐसे क्वेश्चनों को सॉल्व कर लेंगे। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, थोड़ा सा बेसिक चीज़ पहले आपको सीखना पड़ेगा। इसके बाद आप खुद जब जान जाएंगे तो आप खुद इसको पाँच या छः सेकंड में सॉल्व आपको सॉल्व कर देंगे। तो देखिए, पहला अगर है क्वेश्चन का यूनिट डिजिट, क्वेश्चन का यूनिट डिजिट यानी लास्ट वाला, ये और ये और ये, इसकी बात कर रहा है, नौ एक चार, ये क्वेश्चन है ना, इनका अगर यूनिट डिजिट एक चार पाँच छः नौ होगा तो आंसर जो आएगा आपका यूनिट डिजिट जो होगा या तो एक होगा या तो नौ होगा। अगर चार है प्रश्न में, देखिए अगर यहाँ पर देखिए चार है, क्वेश्चन का यूनिट डिजिट अगर चार है तो उसका आंसर का यूनिट डिजिट दो या आठ आएगा। उसी प्रकार पाँच का पाँच होगा, छः का चार और छः होगा। तो ये आप लोग ध्यान में रख लीजिए, ये नॉलेज के लिए है। देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, कह रहा है पाँच सौ उनतीस रूट, रूट पाँच सौ उनतीस किस संख्या का क्या है, SQUARE ROOT है। तो सभी लोगों को दस तक तो याद ही होता है, सबको दस तक याद होता है कि दस का स्क्वायर क्या होगा। मान लीजिए ग्यारह से आपको नहीं आ रहा है तो उसके लिए ये ट्रिक बहुत बेहतरीन है, आप लोग ध्यान से सीखिएगा। तो देखिए ये बोलता है कि रूट पाँच सौ उनतीस किस संख्या का क्या है, SQUARE ROOT है। तो देखिए आपको क्या करना पड़ेगा, आपको पहले दो का पेयर बना लेना होगा। आप दो का पेयर बना लीजिए, यहाँ पर अकेले पाँच है तो उसको एक यहाँ पर बस बना दीजिए, उसका अकेला पेयर हो जाएगा। यहाँ पर बता रहा था मैं क्वेश्चन का यूनिट डिजिट आपको देखना है, एक चार पाँच छः नौ, इन्हीं में से आपको पकड़ना है। अगर मान लीजिए ये एक, यहाँ पर मान लीजिए अगर दो आता हो, तीन आता हो, सात आता हो, आठ आता हो, तो वो जानते हैं अगर जिस क्वेश्चन का यूनिट डिजिट दो तीन सात आठ आ जाए तो समझ लीजिए वो नॉन परफेक्ट स्क्वायर हैं। आपसे ऐसे भी प्रश्न पूछ देता है, तो आप लिख लीजिए जिस क्वेश्चन के अंत में दो तीन सात आठ आता है वो नॉन PERFECT SQUARE ROOT है। तो देखिए यहाँ पर नौ आया है ना, क्वेश्चन का क्या यूनिट डिजिट जो है नौ आया है, तो आपको देखना है नौ कहाँ है। देखिए मैं बोल रहा हूँ पाँच सेकंड में आप सवाल को सॉल्व करेंगे। यहाँ पर नौ आया है ना, तो यहाँ देखिए नौ आया है क्वेश्चन का यूनिट डिजिट, तो आप देखिए नौ, नौ का आंसर क्या होगा, तीन या सात आएगा। तो यहाँ पर आप लिख लीजिए या तो तीन या तो सात लिख लिए ना। अब आपको देखना है कि इसका काम हो गया। अब देखिए पाँच जो अकेले बच रहा है ये किसके बीच में आता है, तो पाँच जो है चार और नौ के बीच में क्या आएगा, पाँच आएगा। तो यहाँ पर आप समझने के लिए मैं लिख रहा हूँ, मान लीजिए पाँच इसके बीच में आ रहा है, तो आपको जानते हैं क्या करना है, ये जो दो दिख रहा है हमेशा किसी भी सवाल में अगर बीच में जब आए तो यहाँ पर जो दो ऊपर वाला है उसको यहाँ पर लिख लेना है तेईस, यहाँ पर हो जाएगा ये सत्ताईस।
दो इसमें भी लिखेंगे, दो इसमें भी लिखेंगे, लिखेंगे तो ये तेईस हो जाएगा, ये सत्ताईस। अब देखिए पाँच किसके नज़दीक है, पाँच चार के नज़दीक है कि पाँच नौ के नज़दीक है? तो आप बोलेंगे कि पाँच जो है वो चार के नज़दीक है, तो यही तेईस जो होगा आपका आंसर होगा। तो देख रहे हैं बहुत आसान तरीके से मैं बता रहा हूँ, आप सभी लोग सीख जाएंगे। दूसरा क्वेश्चन है आपका, देखिए इसमें चार अंक आपको दिख रहे हैं। ये बोल रहा है पचास सौ इकतालीस यानी रूट पचास सौ इकतालीस किस संख्या क्या है, SQUARE ROOT है। तो आप पहले पेयर बना लीजिए, एक ये इसमें दो संख्या तो दोनों का पेयर बन गया। अब आपको क्या करना है, क्वेश्चन का यूनिट डिजिट देखना है। तो क्वेश्चन का यूनिट डिजिट हमारा एक है, तो इसका आंसर क्या आएगा लास्ट में, इसका आंसर का यूनिट डिजिट क्या होगा, या तो एक होगा या तो नौ होगा। तो यहाँ पर लिख लीजिए या तो एक या तो नौ। यहाँ पर भी आपको मैं बताया अगर नौ क्वेश्चन का यूनिट डिजिट है तो आंसर क्या होगा, आंसर का लास्ट यूनिट डिजिट या तो तीन होगा या तो सात होगा। यहाँ पर देखिए तो आपको मालूम चल गया ना कि आंसर, तो अगर विकल्प दिया रहेगा तो आप आसानी से लगा देंगे। मान लीजिए विकल्प में सात नहीं दिया है तो आप आसानी से लगा सकते हैं ना। तो चलिए दूसरा क्वेश्चन है, यहाँ पर तक मैं बता दिया, अगर क्वेश्चन का यूनिट डिजिट एक आपका आया है तो आंसर का यूनिट डिजिट या तो एक होगा या तो नौ, यही आपको लिख लेना है, या तो एक या तो नौ। फिर इसके बाद देखिए इसका काम खत्म हो गया इस पेयर वाले का। अब इस पेयर को देखिए पचास को, पचास किसके बीच में आता है, पचास जो है हम लोगों का उनचास और चौंसठ के बीच में क्या आता है, पचास आता है। उनचास और चौंसठ के बीच में पचास आता है। तो आपको सबसे पहले का, काम क्या करना है कि पचास तो यहाँ पर लिख लिए, अब इनके बीच में आता है तो सात ये ऊपर वाला जो है इसी को लिख लेना है। यहाँ पर सात लिख लीजिए, यहाँ पर सात लिख दीजिए, तो ये इकहत्तर बन गया और ये उन्यासी बन गया। इतना सभी लोगों को मालूम चल गया। अब आपको क्या करना है, पचास किसके सबसे नज़दीक आता है, तो पचास जो है उनचास के नज़दीक आता है, चौंसठ के नज़दीक नहीं आता है। आप सभी लोग बोलोगे कि पचास जो है उनचास के नज़दीक आता है, यानी ऊपर वाले के नज़दीक आता है। तो जब ऊपर वाले के नज़दीक आएगा तो आप ऊपर वाला आंसर आप बता देंगे कि ये इकहत्तर का क्या है, SQUARE ROOT है। तो आप गुणा करके देख लीजिए, कैलकुलेट करके देख लीजिए, इकहत्तर का ही ये SQUARE ROOT है। अब देखिए अगला प्रश्न है आपका, यहाँ पर भी देखिए दो दो का पेयर आपको बनाना है, दो दो का पेयर आप बना लीजिए। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन का यूनिट डिजिट चार है, जब क्वेश्चन का यूनिट डिजिट क्या है, चार है, तो यहाँ पर आप देख लीजिए तो उसका आंसर क्या होगा, आंसर दो या आठ होगा। लास्ट में उसका आंसर यूनिट क्या होगा, या तो दो होगा या तो आठ होगा। अब आपको क्या करना है, ये वाला सड़सठ क्या है, सड़सठ जो है किसके बीच में आता है, तो सड़सठ जो है आपका चौंसठ और इक्यासी के बीच में क्या आता है, सड़सठ आ जाएगा। अब आपको जब सड़सठ इसके बीच में आ गया तो सबसे पहले आपको इस आठ को यहाँ पर लिख लेना है, दोनों जगह लिख लीजिए तो ये बयासी बन गया और ये अट्ठासी बन गया। हमेशा आप ऊपर वालों को इसी तरह लिख लेंगे। अब आपको देखना है कि ये जो सड़सठ है किसके सबसे नज़दीक है, चौंसठ के नज़दीक है कि इक्यासी के। तो अगर ऊपर वाले के नज़दीक होगा तो यहाँ पर आपका ऊपर वाला आंसर होगा, अगर नीचे वाले के नज़दीक होगा तो नीचे वाला आंसर हो जाएगा। तो सड़सठ जो है वो चौंसठ के नज़दीक है, है कि नहीं? तो जब सड़सठ जो है चौंसठ के नज़दीक है तो यही आपका क्या हो जाएगा, ऊपर वाला क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।
इसमें देखिए आपको क्या करना है, जब आप देखेंगे एक दो तीन चार पाँच संख्याएं तो पहले आप दो का पेयर बनाएंगे, इसके बाद तीन संख्याएं बच रही हैं तो उन तीनों का एक साथ पेयर आप बना देंगे। अब आपको वही चीज़ फिर से करनी है, क्वेश्चन का यूनिट डिजिट पकड़ना है। तो एक है तो एक जब है तो इसका आंसर या तो एक होगा या तो नौ होगा, ई का यानी आंसर का यूनिट डिजिट। तो एक और नौ आप लिख लीजिए। अब देखिए दो सौ बावन जो है, ये देखिए बहुत बड़ा सवाल है, ये अधिकतर नहीं पूछा जाता है, मैं तब पर भी बता दे रहा हूँ। दो सौ बावन जो है वो किसके बीच में आता है, दो सौ बावन जो है दो सौ पच्चीस और दो सौ छप्पन के बीच में क्या आता है, दो सौ बावन आता है। जब इनके बीच में आ गया तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ता है, ऊपर वाली संख्या को लिख लेना होता है, यानी पंद्रह। तो यहाँ पर आप पंद्रह लिख लीजिए, कितना आप पंद्रह लिख लेंगे, ओ सॉरी, यहाँ पर आपको पंद्रह लिख लेना है और यहाँ पर भी आपको पंद्रह लिख लेना है, यानी ये एक सौ इक्यावन हो गया और ये एक सौ उनसठ हो गया। अब आपको देखना है दो सौ बावन किसके सबसे नज़दीक है, दो सौ पच्चीस के नज़दीक है कि दो सौ छप्पन के, तो यानी दो सौ छप्पन के नज़दीक है, यानी नीचे वाली संख्या के बीच नीचे नज़दीक है, तो नीचे वाला क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, यानी एक सौ उनसठ, यही आपका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा।
रूट दो सौ नवासी और रूट बारह सौ छियानवे ये अपवाद हैं, इनको किसी ट्रिक के माध्यम से नहीं निकाला जा सकता। जो रूट दो सौ नवासी है वो सत्रह का SQUARE ROOT है और जो रूट बारह सौ छियानवे है वो छत्तीस का SQUARE ROOT है। आशा करता हूँ आप सभी लोगों को वीडियो समझ में आया होगा। इसी तरह के टॉपिक पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं एक नए।